नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली भारत और चाइना के बीच में आप लोगों को याद होगा एक पैक्ट साइन हुआ था, जिसके तहत भारत और चाइना दोनों के द्वारा अपने जो border disputes हैं उसे रिजॉल्व किया जाना था। हालांकि ग्राउंड रियलिटी बहुत चेंज नहीं हुई, बट पॉलिटिकली एक डेवलपमेंट यहां पर होता हुआ दिखाई दिया और ये कोई पहला पॉलिटिकल डेवलपमेंट नहीं था। इसी के साथ आपको याद होगा भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी चाइना के प्रेसिडेंट जी जिनपिंग से मिले थे ब्रिक्स समिट के समय पे। ये जब से भारत और चाइना के बीच में border dispute शुरू हुए उसके बाद पहली समिट थी, यानी कि भारत और चाइना के रिलेशन के बीच में अब पॉलिटिकल डायनामिक्स होते हुए दिखाई दे रही है। बट रिसेंटली GTRI यानी कि ग्लोबल ट्रेड रिसर्च इनिशिएटिव, जिसके द्वारा कई सारे डाटा के आधार पर यह प्रूव किया गया कि भारत और चाइना के बीच में जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रहे हैं इसका असर इकोनॉमिक और trade डेवलपमेंट के ऊपर नहीं दिखाई देगा। मतलब देखो, भारत हमेशा से यही कह रहा है कि चाइना अगर हमारे साथ Trade Relation को ठीक करना चाहता है तो पहले border dispute को रिजॉल्व करो। अगर भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के शब्दों में कहूं तो उन्होंने कहा है कि देखो कि दो नेबरहुड के बीच में बॉर्डर सबसे हाईएस्ट काइंड ऑफ ट्रस्ट होता है, क्योंकि वो ट्रस्ट टूट गया तो हमारा रिलेशन टूट गया और हमारा रिलेशन फिर हर जगह टूटेगा, केवल वो पॉलिटिकली नहीं होगा, फिर उसका असर जो है वो इकोनॉमी के ऊपर भी दिखेगा। तो ऐसी कंडीशन में border dispute पहले रिजॉल्व होंगे, फिर हम लोग इकोनॉमिक रिलेशन को ठीक करेंगे, ऐसा भारत का अभी तक कहना था। पर GTRI का कहना यह है कि अगर border dispute पॉलिटिकली रिजॉल्व हो भी गए तो उसकी वजह से भारत की इकोनॉमिक पॉलिसी जो है वो चाइना के प्रति बहुत ज्यादा चेंज नहीं होगी। अब ऐसा क्यों होगा, इसे मैं शुभेंद्र चौहान डिटेल में आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो, मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाएगी। यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना है, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना आप लोगों के पास में अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन ही रहा है, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग, मुखर्जी नगर के अंदर, Prayagraj की सिविल लाइन्स और बिहार के पटना के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं, जहां पर इंडिया के ये टॉप एजुकेटर्स आप लोगों को ऑफलाइन क्लासेस के अंदर कंप्रहेंसिव यूपीएससी सीएससी की तैयारी कराएंगे, यानी कि प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की तैयारी आप लोगों को कराई जाएगी। इतना ही नहीं दोस्तों, अभी फेस्टिवल सीजन चल रहा है तो आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा ऑफर है। देखो, जीएस का कोर्स ऑफलाइन सेंटर के अंदर जो अभी तक एक लाख बीस हजार के अंदर मिलता था, वो चार नवंबर तक जो बच्चे इस कोर्स के अंदर एनरोल करेंगे उन्हें कि आधे रेट के अंदर यानी कि fifty nine thousand nine hundred ninety nine के अंदर मिलेगा। अब आप कहोगे कि सर मैं ऑफलाइन सेंटर कैसे जाऊं, अभी तो दिवाली का समय है। आप घर बैठे बैठे भी अपनी सीट बुक करा सकते हो। यहाँ पर मैंने नंबर दिया हुआ है उसके जरिए, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने एक लिंक दी हुई है, उसको आप फिल आउट करना, फिर हमारी टीम जो है वो आपको कॉल करेगी उसके जरिए। चलिए दोस्तों, समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या। देखो, भारत और चाइना के बीच में जब border dispute हुए तो फिर भारत ने उन डिस्प्यूट को केवल बॉर्डर तक सीमित नहीं रखा, भारत ने उन डिस्प्यूट को रेप्लिकेट किया इकोनॉमी के ऊपर भी। भारत सरकार द्वारा, मैं यहां पर बहुत ध्यान से शब्द का प्रयोग कर रहा हूं, भारत सरकार द्वारा कई सारे ऐसे स्टेप उठाए गए जहां पर चाइना के इकोनॉमिक रिलेशन या इकोनॉमिक इंटरेस्ट भारत के अंदर डायरेक्ट चैलेंज हो रहे थे। जैसे चाइना के एफ डी आई को रेस्ट्रिक्ट करने का प्रयास किया गया, चाइनीज ऐप को बैन किया गया, कई सारे चाइनीज प्रोडक्ट ऐसे हैं जिनके ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई गई। बट इन सारी चीजों के बावजूद भारत ने, मतलब भारत सरकार ने स्टेप लिए, बट उसका असर भारत के चाइना के साथ में Trade Relation के ऊपर उल्टे दिखाई दिए। मतलब होना ये चाहिए था कि ओवरऑल रूप से चाइना का एक्सपोर्ट भारत के अंदर कम होना चाहिए था, बट एक्चुअल में उल्टा होता हुआ दिखाई दिया। भारत का जो इंपोर्ट है चाइना से वो बढ़ता हुआ दिख रहा है। आप क्लियरली यहां पर देख सकते हो दो हज़ार बीस के क्लैश के बाद फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर भारत का जो एक्सपोर्ट चाइना के अंदर था वो लगभग सोलह पॉइंट छह एक बिलियन डॉलर था। चाइना ने मेक श्योर किया कि भारत का एक्सपोर्ट चाइना के अंदर ना बढ़े। चाइनीज लोगों ने भारत को कोई भी मार्केट एक्सेस नहीं दिया और आप देख सकते हो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के अंदर सोलह पॉइंट छह पाँच बिलियन डॉलर का ही भारत का एक्सपोर्ट होता हुआ दिखाई दिया। जबकि आप चाइना का अगर भारत में एक्सपोर्ट देखोगे तो वो पैंसठ बिलियन डॉलर से बढ़ के लगभग एक सौ एक बिलियन डॉलर हो चुका है। यानी कि आप क्लियरली देख सकते हो कि जो ओवरऑल एक्सपोर्ट है चाइना का भारतीय मार्केट के अंदर वो पचास परसेंट से बढ़ा है, जिसकी वजह से भारत का जो ट्रेड डेफिसिट है चाइना के साथ में पिछले पांच सालों में क्यूमुलेटिवली अगर हर साल का जोड़ूं तो वो लगभग तीन सौ चौंतीस बिलियन डॉलर का है। और ये अपने आप में एक ह्यूज नंबर है, एक ह्यूमंगस नंबर है, क्योंकि इतना बड़ा ट्रेड डेफिसिट आपको शायद ही किन्हीं दो कंट्रियों के बीच में देखने को मिलेगा जो भारत और चाइना के बीच में है। ये चीज हम लोगों को यहां पर देखने को मिलती है। और चाइना मेजर रूप से इंडस्ट्रियल, इन इलेक्ट्रॉनिक के मटेरियल, टेलीकम्युनिकेशन, मशीनरी, इन सारे प्रोडक्ट को भारत को एक्सपोर्ट करता है। अब आप कहोगे सर ये तो दो हज़ार बीस से दो हज़ार तेईस के बीच का डाटा है, ये एकदम रीसेंट डाटा नहीं है, मतलब दो हज़ार चौबीस में चेंज तो हुए होंगे ना, हम लोगों ने जो स्टेप लिए उनका असर अब पड़ता हुआ दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों उसका असर बिल्कुल पड़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। आप क्लियरली देख सकते हो भारत और चाइना के बीच में जो ओवरऑल ट्रेड डेफिसिट है अप्रैल से अगस्त के महीने में, ये पूरे साल का नहीं कह रहा, आप केवल अप्रैल से अगस्त दो हज़ार चौबीस के बीच का मैं आपको बता रहा हूं। आप देखोगे भारत और चाइना के बीच में जो ट्रेड डेफिसिट है वो बढ़ा ही है। भारत का इंपोर्ट जो है वो चाइना से बढ़ रहा है लगभग ग्यारह प्रतिशत से, जबकि एक्सपोर्ट भारत का कम हुआ है, जिसकी वजह से ओवरऑल भारत और चाइना के बीच में ट्रेड डेफिसिट बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इवन चाइना का जो एक्सपोर्ट भारत के अंदर जिन ट्रेडिशनल चीजों के अंदर होता आया है उसके अंदर भारी मात्रा में ग्रोथ देखने को मिली है, जिसमें आप इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल मशीनरी वाले इक्विपमेंट देखोगे तो इसमें छब्बीस प्रतिशत तक की ग्रोथ है। एल्यूमिनियम और उससे रिलेटेड आर्टिकल के अंदर लगभग सत्ताईस प्रतिशत तक की ग्रोथ देखने को मिल रही है। ले देके बस एक ऑर्गेनिक केमिकल है जिसके अंदर हम लोगों ने इंपोर्ट कम किया है, अदरवाइज अप्रैल से लेके अगस्त के महीने में हम लोगों ने चाइना से भारी मात्रा में इंपोर्ट किया है, जिसके बाद भारत और चाइना के बीच में ट्रेड डेफिसिट केवल अप्रैल और अगस्त के महीने में चालीस बिलियन डॉलर पहुंच चुका है, जो कि पिछली बार के मुकाबले आठ प्रतिशत तक ज्यादा है। ये चीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रही है। वहीं हम लोगों ने ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ों का इंपोर्ट बढ़ाई है, कुछ चीज़ों का इंपोर्ट कम किया, जैसे लिथियम सेल, एंटीबायोटिक्स, बट ये कोई बहुत ज़्यादा नंबर नहीं है। मतलब ओवरऑल रूप से भारत का इंपोर्ट जो है वो चाइना से बढ़ रहा है, जबकि सरकार ने ऑलरेडी कई सारे स्टेप उठाए हैं, क्योंकि भारतीय लोग अभी भी चाइनीज प्रोडक्ट का प्रयोग कर रहे हैं, जिसकी वजह से चाइना का जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ ही रहा है और चाइना अलग अलग तरीके निकाल रहा है भारत के मार्केट के अंदर एंटर करने के। जैसे थर्ड पार्टी से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो भारत का साइन है, उससे थ्रू होके चाइनीज प्रोडक्ट भारतीय मार्केट के अंदर एंटर कर रहे हैं, जिसकी वजह से ऑब्वियसली भारत को डायरेक्ट नुकसान झेलना पड़ता है। देखो, चाइना के साथ में जो ट्रेड डेफिसिट है उसकी वजह से चाइना का बेनिफिट हो रहा है, चाइना अमीर हो रहा है, चाइना के पास में जो पैसा जा रहा है उसका बेनिफिट चाइना अपनी मिलिट्री के अंदर यूज कर रहा है और फिर उसकी वजह से वो हमारे सोल्जर्स को बॉर्डर के ऊपर हार्म करता है। इतना ही नहीं, भारत ने कई सारे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के नेगोशिएशन छोड़े हैं चाइना की वजह से। जैसे आरसेप आपको याद होगा, भारत ने आरसेप इसलिए छोड़ा कि चाइनीज प्रोडक्ट को इजी एक्सेस भारतीय मार्केट के अंदर मिल जाएगा, बट आरसेप छोड़ने के बावजूद भी तो चाइना का ओवरऑल रूप से एक्सपोर्ट भारत के अंदर बढ़ ही रहा। मतलब सरकार द्वारा कई सारे स्टेप उठाए गए, आप क्लियरली देख सकते हो, बट उनका असर जो है वो ग्राउंड रियलिटी के अंदर देखने को नहीं मिल रहा है। चाइनीज प्रोडक्ट अभी भी भारत के अंदर तेजी से एंटर कर रहे हैं और भारतीय मार्केट के अंदर डोमिनेंट पोजीशन को होल्ड करते हैं। ऐसी कंडीशन में भारत को अगर अपने ट्रेड डेफिसिट को कम करना है तो सीधी सी चीज है, पहले तो अपने इंपोर्ट को डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा, केवल चाइना की बजाय दूसरी कंट्रियों के ऊपर अपने डिपेंडेंसी को बढ़ाना पड़ेगा। दूसरा, हमें दूसरी कंट्रियों के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करने चाहिए, जिसकी मदद से क्या होगा, जैसे हमने यूरोपियन यूनियन से एफ टी ए साइन किया तो यूरोपियन यूनियन के जो प्रोडक्ट होंगे वो ड्यूटी फ्री रूप से भारत के अंदर एंटर कर पाएंगे, जबकि चाइना के नहीं करेंगे, जिसकी वजह से भारत का जो इंपोर्ट है चाइना से स्पेशली वो कम होगा। साथ में भारत को इंटरनली अपने प्रोडक्शन को और ज्यादा बेहतर बनाना पड़ेगा। देखो, चाइना के प्रोडक्ट क्यों ज्यादा बिकते हैं? क्योंकि वो सस्ते हैं। हम क्यों हमारे प्रोडक्ट को इंडिया में ही सस्ता नहीं बना पाते? क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज कम है, क्योंकि करप्शन इतना ज्यादा। अब अगर मैं अपनी इंडस्ट्री को खोलने के लिए दस बारह ऑफिसर को पैसे खिला रहा हूं तो वो अपनी जेब से थोड़ी खिलाऊंगा, उन पैसों को मैं रिकवर भी करूंगा अपने प्रोडक्ट के अंदर। मैं फिर अपने प्रोडक्ट के दाम बढ़ा के रखूंगा, फिर वो बिकेंगे नहीं, फिर चाइना का सस्ता प्रोडक्ट भारत के अंदर आएगा, वो तेजी से बिकेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ट्रेड डेफिसिट बढ़ेगा। तो ये सारे इशूज जो है वो हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। I hope ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो नीचे सात से टेन कमेंट करना। अगर आपको हमारा सेंटर देखना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।